हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो आज हम इंडियन इको का chapter 1 करेंगे। ये class 12 का बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। मैं एक एक करके सारे वीडियोस इंडियन इको के सारे 10 चैप्टर के मैं वीडियोस लेके आऊंगी। इस चैप्टर के नोट्स के साथ हम पढ़ेंगे और जो भी चैप्टर का video होगा उसके नोट्स उस डिस्क्रिप्शन में होंगे। एंड आपको कोई भी डाउट हो तो मेरे से पूछ सकते हैं। अगर इस video को आप 2-3 बार भी सुनोगे तो आपको ये पूरा चैप्टर लर्न हो जाएगा, सुन के ही याद हो जाएगा। तो स्टार्ट करने से पहले do like this video and subscribe our channel for more videos. So start करते हैं। इंडियन इको का स्ट्रक्चर है। इंडियन इको पूरी मै-, अ, एक मैक्रो है, एक इंडियन इको है। मैक्रो 40 मार्क्स की है, इंडियन इको भी 40 मार्क्स की है। तो जो chapter 1 है हमारे पास, chapter 1 जो ईव का है जो हम पढ़ेंगे, एंड chapter 2 1950 से लेके 1990 तक इंडिया में क्या हुआ इसकी स्टडी, अलग-अलग सेक्टर्स की, एंड 1990 के बाद एलपीजी। ये तीनों चैप्टर, फर्स्ट 3 चैप्टर, पहला तो ईव कि 1947 में जब इंडिया इंडिपेंडेंस हुआ, इस टाइम पे इंडिया की क्या हालत थी, ठीक है, इंडिपेंडेंट हुआ तब क्या हालत थी, ये है chapter 1। अलग-अलग सेक्टर्स को लेंगे, एग्रीकल्चर, हमारा, अ, इंडस्ट्री, फॉरेन सेक्टर, सब कुछ लेके उसका पूरा स्टडी करेंगे। ये chapter 1 की है कि इंडिया की क्या स्टेट थी इंडिपेंडेंस के टाइम पे। chapter 2 में इंडिपेंडेंस के बाद से लेके 1990 तक उन सारे डिफरेंट सेक्टर्स की क्या हालत थी। एंड then LPG चैप्टर है 1990 के बाद जो पॉलिसीज आई, तो ये पूरा तीनों चैप्टर मिला के 12 नंबर के अप्रोक्सीमेट, ठीक है। ये तीनों ही चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम पहले चैप्टर में ईव पे इंडिया की क्या सिचुएशन थी इसको पूरा स्टडी कर। तो origin of British rule, Britishers India में कैसे ओरिजिन हुआ ब्रिटिशर्स का, तो बैटल ऑफ प्लासी जो फॉट हुआ था 1757 में, वहां से ओरिजिन हुआ ब्रिटिशर्स का। ब्रिटिशर्स इंडिया में क्यों आए थे? ताकि indian economy को एक फीडर इकोनॉमी बना सके और अपनी डेवलपमेंट कर सके। तो the main purpose was to use Indian economy as feeder economy.
ठीक है, as feeder economy for the development of British economy. Finally after 200 years Britishers ने इंडिया को इंडिपेंडेंट हुए हम ब्रिटिशर से और 15 अगस्त 1947 में इंडिपेंडेंस हुई। ठीक है, क्वेश्चन बैटल ऑफ प्लासी का आ जाता है, क्या ईयर था, ठीक है, और एक नंबर में आ सकता है इंडियन, अ, ब्रिटिशर्स जो रूल करने आए थे उनका क्या पर्पस था, इंडिया को एक फीडर इकोनॉमी बनाने का। इंडिया की इंडिपेंडेंस की डेट आपको याद रहेगी 15 अगस्त 1947। ठीक है, तो इंडिया ब्रिटिशर्स से आने से पहले 1757 से पहले, ये 200 साल जो उन्होंने अप्रोक्सीमेट रूल किया उससे पहले इंडिया क्या था, इंडिया बहुत ही प्रॉस्परस इकोनॉमी थी। indian economy क्या थी, बहुत ही प्रॉस्परस इकोनॉमी थी, एग्रेरियन इकोनॉमी थी and well known for handicrafts थी। ठीक है, तो बि-, तो before the advent of British rule India जो एक प्रॉस्परस इकोनॉमी था, एग्रेरियन इकोनॉमी था and well known for handicraft था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आ सकता है पेपर में कि ब्रिटिशर्स के आने से पहले indian economy कैसी थी, तो prosperous, agrarian and well known for handicraft. Prosperous economy का क्या मतलब है, इंडिपेंडेंट थे, सेल्फ रिलायंट थे। ठीक है, एग्रेरियन का मतलब है 2/3 ऑफ टोटल पॉपुलेशन एग्रीकल्चर में थी। ठीक है, and well known for handicraft. Well known for handicraft मतलब इंडियन हैंडीक्राफ्ट बहुत famous था, cotton and silk textiles, stone work, सब कुछ बहुत ही फाइन क्वालिटी मटेरियल था, हाई स्टैंडर्ड था क्राफ्टमैनशिप का, बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट्स बनते थे इंडिया के जो कि एक्सपोर्ट्स होते थे और इंडिया बहुत अच्छा कमाता था उससे। ठीक है, आगे है हमारा ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल। हमने अभी पढ़ा कि जब ब्रिटिशर्स नहीं आए थे उससे पहले इंडिया बहुत ही प्रॉस्परस इकोनॉमी थी, एग्रेरियन थी, हैंडीक्राफ्ट में बहुत अच्छी थी। अब है जब ब्रिटिशर्स आ गए इंडिया में, during the British rule India की क्या सिचुएशन थी, तो इसमें पहला पॉइंट है जो हाईलाइटेड है कि इकोनॉमिक पॉलिसी जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया में बनाई वो सब ब्रिटिशर्स के इकोनॉमिक इंटरेस्ट के लिए थी, वो indian economy को अच्छा नहीं कर रही थी, वो सब उन्हीं के फायदे के लिए थी। ठीक है, ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल जितनी भी इकोनॉमिक पॉलिसीज बनी वो सब ब्रिटिशर्स के फायदे के लिए थी। ठीक है, सेकंड पॉइंट है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ब्रिटिशर्स ने इंडिया को ट्रांसफॉर्म कर दिया into a supplier of raw material and a consumer of finished products from Britain. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 2020 में बहुत बार हर सेट में ये, ये पॉइंट आया है। क्या पॉइंट है कि ब्रिटिशर्स ने ट्रांसफर कर दिया indian economy को किसमें, सप्लायर ऑफ रॉ मटेरियल में and consumer of finish products from Britain. वो इंडिया से सारा raw material, cotton, silk, textile सबका रॉ मटेरियल ले जाते थे और वहाँ से अच्छे प्रोडक्ट्स, फिनिश प्रोडक्ट्स अपनी मशीनों से बना के इंडिया में बेचते थे चीप रेट पे। इसी वजह से इंडिया एक कंज्यूमर बन गया फिनिश प्रोडक्ट्स के ब्रिटेन से। क्लियर है? ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा low level of national income and per capita income. जब ब्रिटिशर्स इंडिया में थे तो इंडिया की नेशनल इनकम जो थी वो लो थी और average income per capita per person जो इनकम थी वो भी बहुत कम थी, उनमें इतना इंक्रीज नहीं आया। पहले तो ब्रिटिशर्स, पहला पॉइंट है कि गवर्नमेंट है, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कैलकुलेट ही नहीं करा, कोई सिंसियर अटेम्प्ट ही नहीं किया एस्टिमेट करने का नेशनल इनकम। दूसरा पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है हमारा experts like Dadabhai Naoroji, William Digby, Findlay Shirras, R V K R V Rao and R C Desai. ये कुछ नाम है जो आपको याद रखने हैं आपको कि इन लोगों ने अटेम्प्ट किया एस्टिमेट करने का नेशनल इनकम। आ गया हमारा कि estimation, estimate of doctor V K R V Rao on national income and per capita income significant consider हुआ, जिसमें से ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंदर इन्होंने कहा कि ग्रोथ जो हुई है aggregate real output that is national income की, वो लेस देन 2% है और जो पर कैपिटा इनकम है, एवरेज इनकम है, उसमें हाफ परसेंट, हाफ परसेंट का इंक्रीज है, इतनी ही ग्रोथ है। ठीक है, तो ब्रिटिशर्स के रूल में लेस देन 2% नेशनल इनकम इंक्रीज हो रही थी एंड हाफ परसेंट का पर कैपिटा एवरेज इंक्रीज था पर कैपिटा इनकम में। ठीक है, तो आई होप ये सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे कि ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल के अंदर क्या-क्या पॉइंट्स है, very very important during the British rule. ठीक है, अब हम indian economy को 6 सेक्टर्स, सारे सेक्टर indian economy के पढ़ेंगे कि इंडिया की अलग-अलग सेक्टर्स की क्या सिचुएशंस थी eve of independence के टाइम। पहला है Agriculture sector, दूसरा है हमारी इंडस्ट्री, तीसरा है फॉरेन ट्रेड एंड फोर्थ है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन, फिफ्थ है occupational structure and last and very important infrastructure. ये सारे ही सेक्टर्स इंपॉर्टेंट है, किसी भी टॉपिक से क्वेश्चन आ सकता है। तो इंडिया में Agriculture sector के अंदर अप्रॉक्सीमेट 85% ऑफ द पॉपुलेशन काम कर रहा था, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डिपेंडेंट था एग्रीकल्चर। अब है main reasons of inactive, inactive या फिर स्टैग्नेशन एग्रीकल्चर की। ब्रिटिशर्स के टाइम पे एग्रीकल्चर क्यों अच्छा नहीं था, इसके रीजंस क्यों इनएक्टिव था। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि पहला रीजन है लैंड सेटलमेंट सिस्टम या फिर जमींदारी सिस्टम। ये इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको ध्यान से समझना। Land settlement system British government ने रख रखा था, जिसमें क्या होता है, फार्मर्स को रेंट देना पड़ता है, जिसे हम बोलते हैं लगान। किसको देना पड़ता है? जमींदारों को, रिच लैंडलॉर्ड्स को। तो उन्हें लैंडलॉर्ड्स को, दैट इज जमींदार को रेंट देना पड़ता था, और चाहे कमाई हो चाहे नहीं हो, ठीक है। इस वजह से फार्मर्स बहुत लॉस पे थे, लॉस में रहते थे, और जमींदार रेंट कमा रहे थे, उनकी कमाई हो रही थी, और रेंट का कुछ पार्ट जमींदार को ब्रिटिश गवर्नमेंट को देना था। अगर जमींदार रेंट कलेक्ट नहीं करते हैं फार्मर से, तो उनके राइट्स ब्रिटिशर्स हटा देती थी। इसीलिए जमींदार रेंट कलेक्ट करते थे और ब्रिटिश गवर्नमेंट को देते थे। इस वजह से फार्मर्स का बहुत लॉस में रहे फार्मर्स, और ये कभी भी इम्प्रूव नहीं हो पाया। गरीब फार्मर कभी भी सही स्टेज पे नहीं आ पाया, ठीक है। दूसरा रीजन है यहाँ पे commercialisation of agriculture. Agriculture commercialise हो गया था। इंडिया से कमर्शियल प्रोडक्ट्स एग्रीकल्चर के बाहर जाते थे, बाहर सेल होते थे, और इसकी वजह से जो फार्मर है वो ओनली वो ही चीजें ग्रो करते थे जो बिक रहा है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट हमसे खरीद के बाहर भेज रही है अपने देश में, ठीक है, in the form of raw material. इसमें क्या क्या आ गए, that is indigo, jute, cotton. Indigo जो कलर करने के लिए होता है, कपड़े पे कलर करते थे इंडिगो की हेल्प से। तो यहाँ पे कमर्शियलाइजेशन होने की वजह से एग्रीकल्चर में फार्मर्स ओनली वो ही प्रोडक्ट्स उगा रहे थे जो बाहर चाहिए, ठीक है। तो जितनी भी वैरायटी इंडिया में ग्रो कर सकते थे वो नहीं कर रहे थे और फोकस किस पे कर रहे थे, फूड क्रॉप से शिफ्ट होके कैश क्रॉप पे चले गए थे, जिससे पैसा मिल रहा है उसी चीज को उगा रहे थे। तो इसकी वजह से भी इंडिया बहुत बैकवर्ड रहा, ठीक है। लो लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी, हमेशा से एग्रीकल्चर की जो प्रोडक्टिविटी है वो हमेशा प्रोडक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं थी जितनी हो सकती है। लो लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी थी, किस रीजन की वजह से? पानी की फैसिलिटी सही नहीं थी, that is irrigation. Third point हमारा हो गया लो लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी। क्यों प्रोडक्टिविटी लो थी? बिकॉज ऑफ पानी की कमी, पानी हर जगह नहीं पहुंच पाता था, नहीं था लोगों के पास, फार्मर्स के पास, रूरल इन एरिया में पानी की फैसिलिटी नहीं थी, टेक्नोलॉजी की फैसिलिटी नहीं थी, ठीक है। और फर्टिलाइजर्स, जिसके फर्टिलाइजर्स की हेल्प से एग्रीकल्चर की ग्रोथ बेटर हो, प्रोडक्शन अच्छा हो, वो अवेलेबल नहीं थे, ठीक है। इस वजह से हमेशा इंडियन एग्रीकल्चर लो प्रोडक्टिविटी में रहा। और ब्रिटिशर्स ने कुछ टेक्निकल इम्प्रूवमेंट नहीं करी, ब्रिटिशर्स ने इंडिया की हेल्प नहीं करी टू इम्प्रूव एग्रीकल्चर, वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं लेके आए, ये भी इसी में लिखना है, ठीक है। Britishers did not intend to speed on technical improvement in agriculture, so it became difficult to introduce modern technology. I hope ये पॉइंट क्लियर होगा। ये सारे ही पॉइंट कि एग्रीकल्चर बैकवर्ड क्यों था, क्यों इतना इनएक्टिव था या स्टेगनेंट था, तो उसके पॉइंट्स होंगे ये कुछ। ये इंडिविजुअल पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट है और ये पूरा सेट, पूरा एक क्वेश्चन भी बन सकता है इस पे। पहला पॉइंट हमारा क्या हो गया, जमींदारी सिस्टम या land settlement system. Second point क्या हो गया हमारा कि हम कैश क्रॉप से कैश क्रॉप पे शिफ्ट हो गए थे, फूड क्रॉप से कैश क्रॉप्स पे आ गए थे, तो कमर्शियलाइजेशन हो गई थी। एग्रीकल्चर क्या हो गया, कमर्शियलाइज, एक बिजनेस बन चुका था। और थर्ड पॉइंट क्या है, low level of productivity. India की प्रोडक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं थी और ब्रिटिशर्स ने बिल्कुल भी हेल्प नहीं की इसको इंक्रीज करने में। ना ही हमारे पास इरिगेशन फैसिलिटी थी, ना ही टेक्नोलॉजिकल फैसिलिटी और ना ही हम इतने फर्टिलाइजर्स यूज करते थे। आई होप ये तीनों पॉइंट्स क्लियर होंगे। फोर्थ पॉइंट है स्केर्सिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट। ब्रिटिशर्स ने इन्वेस्टमेंट नहीं किया एग्रीकल्चर के अंदर, ब्रिटिशर्स ने बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट रखी। जितने भी टेनेंट्स थे, स्मॉल फार्मर्स थे, शेयर क्रॉपर्स थे, जो क्रॉप उगा के शेयर ले लेते हैं अपना, ये सब जितने भी लोग थे इनके पास ना तो टेक्नोलॉजी थी, ना ही इनके पास कोई इंसेंटिव था ठीक है, इस वजह से इंडिया कभी भी इम्प्रूव नहीं कर पाया एग्रीकल्चर में। और भी इसका एक पॉइंट है कि पार्टीशन का क्या इफेक्ट था, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से आ जाता है। Adverse effect of agriculture on partition. जब इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन हुआ तो जितनी भी फर्टाइल लैंड थी या अच्छी खेती जिस लैंड पे होती है वो हिस्सा पाकिस्तान चला गया था और इंडिया में जो हिस्सा था वो अलग-अलग जगह टुकड़ों में था। इस वजह से भी इंडिया की जो एग्रीकल्चर है पार्टीशन से भी इफेक्ट हुई, क्योंकि बहुत अच्छा फर्टाइल लैंड पाकिस्तान में जा चुका था। Partition caused a drastic fall in agriculture production as a large amount of fertile land was given to Pakistan. It caused food crisis. Almost the whole jute producing area became part of Pakistan, जिसकी वजह से जो इंडिया की जूट इंडस्ट्री थी उन्होंने बहुत सफर किया। जिसमें इंडिया अच्छा था उसमें जूट पाकिस्तान की तरफ चला गया, जिसकी वजह से इंडिया ने बहुत सफर किया। तो ये दोनों ही पॉइंट हमें लिखने हैं कि पाकिस्तान के पास अच्छी लैंड चली गई और इंडिया का जो जूट प्रोडक्शन था उसमें इंडिया ने फिर बहुत सफर किया, क्योंकि हम पाकिस्तान को वो हिस्सा दे चुके थे। I hope ये भी क्वेश्चन क्लियर होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है थ्री मार्कर्स में। तो अब हम नेक्स्ट सेक्टर से स्टार्ट करेंगे, Industrial sector. ऐसे कर करके सिक्स सेक्टर जो है सारे सेक्टर हम इस चैप्टर में कवर करेंगे कि सबकी सिचुएशंस क्या थी eve of independence पे। I hope इतना चैप्टर क्लियर होगा। अब नेक्स्ट सेक्टर पे चलते हैं, Industrial sector. स्टार्ट करने से पहले प्लीज इस चैनल को subscribe करो एंड शेयर करो ताकि जितने लोगों की हेल्प हो सके हो, ताकि इजीली सब लोग पढ़ पाए। I hope आपको ये नोट्स एंड ये, अ, कॉन्सेप्ट पूरा जो चैप्टर है पूरा क्लियर है। अब हम आगे बढ़ते हैं। कोई भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट में जरूर पूछना। आगे है हमारा Industrial sector. जैसे ही एग्रीकल्चर इनएक्टिव था वैसे ही इंडस्ट्री भी इतना अच्छा नहीं था ईव पे, because of following reasons. पहला, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब क्या है यहाँ पे? Decline in handicraft industry. Handicraft industry जितनी भी इंडिया में थी उन सबका डिक्लाइन हो चुका था। India was not allowed to come up with any modern industrial base. India में अलाउ नहीं था कि मॉडर्न इंडस्ट्रियल बेस लगाए।
पॉइंट क्या था कि इंडस्ट्री को खत्म करने का, डिस्ट्रॉय करने का क्या पर्पस था? पहला पॉइंट कि इंडिया रॉ मटेरियल ब्रिटिशर्स को भेजे ताकि ब्रिटिशर्स फिनिश प्रोडक्ट बनाए। इंडिया में फिनिश प्रोडक्ट ना बनके रॉ मटेरियल इंडिया से सप्लाई हो ब्रिटिशर्स को चीप रेट में, और ब्रिटिशर्स फिनिश प्रोडक्ट बना के इंडिया में ही बेचे हाई रेट में। इससे क्या होगा, ब्रिटिशर्स का डबल फायदा होगा। पहला, चीप रेट पे उन्हें रॉ मटेरियल मिल गया और उन्होंने इंडिया में ही बेचा फिनिश प्रोडक्ट। आई होप ये चीज क्लियर होगी। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि टू फोल्ड मोटिव क्या था ब्रिटिशर्स का डी इंडस्ट्रियलाइजेशन में। पहला, इंडिया एक cheap rate raw material supplier बन जाए और, अ, फिनिश प्रोडक्ट ब्रिटिशर्स से खरीदे। आई होप ये चीज क्लियर होगी। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज को ब्रिटिशर्स ने कैसे डिक्लाइन किया, कैसे खत्म किया। पहला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, हैंडीक्राफ्ट को कैसे खत्म किया। पहला पॉइंट, हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स पे टैरिफ, टैक्स लगा दिया, free exports of raw material कर दिया कि तुम्हें जितना रॉ मटेरियल सप्लाई करना है तुम फ्री सप्लाई करो, कॉटन, जूट, जितना भी इंडिगो वगैरह तुम्हें एक्सपोर्ट करना है वो तुम फ्री करो, बट अगर तुम्हें हैंडीक्राफ्ट को एक्सपोर्ट करना है, बाहर के देशों में बेचना है, तो तुमको टैक्स देना पड़ेगा। इस वजह से हैंडीक्राफ्ट्स लोगों के लिए भारी पड़ने लग गए, उन्हें टैक्स देना पड़ गया बेचने से पहले, इसीलिए उनका डिक्लाइन आया। सेकंड रीजन है यहाँ पे, एक पहला था टैक्स लगा दिया हैंडीक्राफ्ट में, और सेकंड क्या हो गया कि जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स थे वो थोड़े हाई रेट के थे compare to machine made products, इसीलिए मशीन मेड जो प्रोडक्ट्स थे वो सस्ते थे, इसी वजह से हैंडीक्राफ्ट का डिक्लाइन हो गया। क्योंकि जो हैंडीक्राफ्ट में क्राफ्टमैन के जो पैसे थे वो चार्ज कर रहा था, उसको इन्होंने रिप्लेस करा मशीन मेड गुड्स से जो कि लो प्राइस थे। तो Indian market was full of finish goods from Britain and it led to a decline of handicraft both in domestic as well as export market. I hope ये चीज क्लियर होगी। हैंडीक्राफ्ट के डिक्लाइन होने की वजह से एडवर्स इफेक्ट इंडस्ट्रीज को ये समझना ध्यान से, Industrial sector, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, इन सब, ये सब जो हुआ इसकी वजह से क्या एडवर्स इफेक्ट हुए? सबसे बेसिक और सबसे सिंपल, अनएम्प्लॉयमेंट रेट, लोगों के पास काम नहीं था और हाई लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट हो गई। यहाँ पे ये क्वेश्चन आ सकता है पेपर में कि adverse effect of decline in industry या फिर डिक्लाइन इन हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री। पहला point high level of unemployment. I hope ये चीज क्लियर होगी। लोगों के पास जो इंडस्ट्रीज, जो काम था वो डिक्लाइन हो गया, लोगों को एग्रीकल्चर में जाना पड़ा और एग्रीकल्चर ओवर क्राउड हो गया। आई होप ये चीज क्लियर होगी। दूसरा एडवर्स इफेक्ट, इंपोर्ट्स हाई हो गए। इंडिया को इंडिया डिपेंड हो गया बाहर के प्रोडक्ट्स पे, बाहर के फिनिश गुड्स पे, और इंपोर्ट्स जो है और फिनिश गुड्स हाई होने लग गए। आई होप ये चीज क्लियर होगी कि Indian made goods could not withstand the foreign competition of machine made cheap goods. इस वजह से इंपोर्ट हाई हो गए। ब्रिटिशर्स इंपोर्ट्स अपने इंक्रीज, वो अपना सामान बेच रहे थे और इंडिया के इंपोर्ट्स हाई हो गए। आई होप ये चीज क्लियर होगी। नेक्स्ट है lack of capital good industry. क्या मतलब है यहाँ पे lack of capital good industry का? जितनी भी इंडस्ट्रीज जो मशीनें बनाती है, जो ऐसे गुड्स बनाती है जिससे हम फर्दर प्रोड्यूस कर सके, वो इंडस्ट्रीज का डिक्लाइन, वो इंडस्ट्रीज इंडिया में थी ही नहीं, बहुत कम लेवल पे थी। During the British rule there were hardly any capital good industry to promote further industrialization, और ना ही ब्रिटिशर्स ने इस पे ध्यान दिया। ठीक है, इस वजह से इंडिया क्या था, डिपेंड था बाहर, ब्रिटेन पे, बाहर के फिनिश गुड पे, क्योंकि इंडिया में इतनी इंडस्ट्रीज ही नहीं थी जो मशीनें बनाए, जो फर्दर प्रोडक्शन इंक्रीज कर सके। आई होप ये चीज क्लियर होगी कि एडवर्स इफेक्ट क्या-क्या है, और यहाँ पे ये क्वेश्चन आ सकते हैं। इसे नोट्स से अच्छे से पढ़ लेना। अगर आप एनसीईआरटी से पढ़ रहे हो तो वहां से पढ़ के बस इस video को रिवीजन पॉइंट से सुन लोगे तो तुम्हें ये चैप्टर क्लियर हो। ठीक है, बहुत ही इजी है इंडियन इको, अगर समझ के करो बहुत इजी है। इसलिए कोई भी इसके अलावा कोई भी Indian eco, economics, business, accounts, आपको कोई भी डाउट हो आप मेरे को डीएम या आप कमेंट में लिख सकते हैं। बट अगर पढ़ोगे तभी नंबर आएंगे, अगर समझ के पढ़ोगे तभी नंबर आएंगे। रट्टाबाजी नहीं है इंडियन इको, बहुत सिंपल है, बहुत प्रैक्टिकल है, सारी चीजें एकदम याद हो सकती है समझ के।
तो डरना नहीं है और बहुत इजीली समझ के इस video को दो तीन बार भी सुन लोगे ना तो सुनते सुनते याद हो जाएगा। इसीलिए मैंने इंडियन इको का पहले, मैक्रो से पहले इंडियन इको का video आया है। I hope ये चीज क्लियर हो रही है कि इंडस्ट्रीज की हालत, जो सिचुएशंस थी वो खराब थी due to following reason, deindustrialisation, handicraft का डिक्लाइन। और क्यों होगा डिक्लाइन, उस पर टैक्स लगाना ताकि हम बाहर से प्रोडक्ट्स मंगवाए, उनके प्रोडक्ट्स पे डिपेंड हो जाए। ठीक है, नोट्स में से प्रॉपर हेडिंग पढ़ लेना, नोट्स पूरे पढ़ लेना तो इजी हो जाएगा पूरा चैप्टर। इजी नंबर हो जाएँगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड चैप्टर को मिला के बारह तेरह नंबर का ये जितना भी है बहुत इजीली आ सकते हैं। ठीक है, तो हमारा ये पॉइंट हो गया क्लियर। नेक्स्ट है हमारा जीडीपी, जो देश की नेशनल इनकम थी, जो देश में प्रोडक्शन हो रहा था वो मेजर स्केल पे एग्रीकल्चर से ही हो रहा था, क्योंकि एग्रीकल्चर में सारे लोग एग्रीकल्चर में थे, 85% डिपेंडेंट थे उधर। ठीक है, तो इंडस्ट्रीज में लोग ही नहीं थे, क्योंकि ना इंडस्ट्री लगाने के लिए लोगों के पास इतनी इनकम थी, ना अलाउड थी कि कैपिटल गुड इंडस्ट्रीज हो, मशीनें खरीद सके, इसीलिए बाहर से जो प्रोडक्ट्स आ रहे थे हम वही खरीद रहे थे। तो इंडस्ट्री का जो कंट्रीब्यूशन था जीडीपी में वो भी लो था। The growth rate of new industrial sector वो and its contribution in GDP was very small. और public sector, limited role of public sector. The area of operation of public sector was major drawback. The public sector remained confined to railway या पावर जनरेशन. जितनी भी जो भी गवर्नमेंट थी, गवर्नमेंट ओनली फोकस कर रही थी रेलवे को सही करने में। इसका बाद में हम पॉइंट पढ़ेंगे क्यों ब्रिटिशर्स इंडस्ट्री को सही नहीं कर रही थी, ऑब्वियसली नहीं करेगी ताकि फिनिश प्रोडक्ट्स उनके हम खरीदे। ठीक है, तो इसीलिए लिमिटेड रोल था पब्लिक सेक्टर का, गवर्नमेंट का, वो कुछ डेवलपमेंट नहीं कर रही थी इंडस्ट्री सेक्टर की, तो इसीलिए इंडिया ड्रॉबैक में रहा, बैकवर्ड रहा इंडस्ट्री में। आई होप इंडस्ट्री क्लियर होगा। अब कुछ पॉइंट है कि मॉडर्न इंडस्ट्री ऑपरेटिंग, जो मॉडर्न इंडस्ट्री थी वो क्या-क्या थी। पहले टाटा के बारे में, TISCO, Tata iron and steel company, इसका एमसीक्यू में क्वेश्चन आता है कब आया था, कब इनकॉर्पोरेट हुआ था, 1907, इंपॉर्टेंट, जमशेदपुर बिहार।
ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रखना कि Tata iron and steel company जो टिस्को है वो कब आया था? 1907 में जमशेदपुर बिहार। और कुछ second half of the nineteen century में कौन सी कौन सी इंडस्ट्रीज थी? जूट और कॉटन पे हम कंफाइंड थे, ठीक है। और उसके बाद कॉटन के बाद कॉटन ने डोमिनेट किया इंडिया को, वेस्ट साइड बॉम्बे और उस साइड में कॉटन का डोमिनेंस बहुत ज्यादा अच्छा था। जूट जो था वो वेस्ट बंगाल साइड था, वो ईस्ट साइड था जूट का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि कॉटन किस साइड था? वेस्ट इंडिया, वेस्ट, ठीक है, एंड जूट ईस्ट साइड, ठीक है, West Bengal side. I hope ये चीज क्लियर होगी। कॉटन को बॉम्बे से याद रखना कि कॉटन बॉम्बे का था, वेस्ट साइड ऑफ इंडिया में था, एंड जूट ईस्ट साइड था, वेस्ट बंगाल में डोमिनेट कर रहा था, ठीक है। और फिर फर्दर 1939 के आगे 1945 तक कुछ और इंडस्ट्रीज आई, sugar, cement etcetera, world war two के बाद। आई होप ये पॉइंट क्लियर है। ये क्वेश्चन आया था एक बार एक किसी सैंपल पेपर में कॉटन का, कि कॉटन किस साइड है, वेस्ट साइड में, और जूट मिल्स है हमारी वेस्ट बंगाल साइड में, ठीक है। और फिर फर्दर इंडस्ट्रीज आ गई थी। और इम्पोर्टेंट पॉइंट हमारा यहाँ पे टिस्को का हो गया, टाटा आयरन एंड स्टील, ठीक है, जो जमशेदपुर बिहार में 1907, ठीक है। Second half, second half of nineteen century में इंडिया किसमें अच्छा था? अच्छा पॉइंट है यहाँ पे भी ये कि India jute and cotton. I hope सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। तो इस वीडियो में हमने एग्रीकल्चर और Industrial sector को पूरा स्टडी किया है। अगर ये पढ़ लेते हो तो इतने में से जो भी क्वेश्चन आएगा आप जरूर आंसर कर पाओगे। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और जिसमें मैंने बाकी सारे सेक्टर्स जो रिमेनिंग है वो डिस्कस करूँगी मैं। तो जाने से पहले प्लीज इस चैनल को subscribe करना एंड डू लाइक।